पाठ नौ, क्रिया। नीचे दिए गए वाक्यों को पढ़िए। रोहित पतंग उड़ा रहा है। माँ स्वेटर बुन रही है। श्वेता खाना खा रही है। ऊपर दिए गए वाक्यों में सभी कुछ न कुछ काम कर रहे हैं। कर्ता कौन? क्रिया क्या कर रहा है? रोहित, माँ, श्वेता। पतंग उड़ाना, स्वेटर बुनना, खाना खाना। जिन शब्दों से किसी काम के होने या करने का बोध हो, उसे क्रिया कहते हैं। कुछ अन्य क्रियाएँ। पढ़ना, खेलना, फूल खिलना, सैर करना। क्रिया के भेद। अकर्मक, सकर्मक। अकर्मक, जिस क्रिया में कोई कर्म नहीं होता और क्या प्रश्न करने पर कोई उत्तर नहीं मिलता, उसे अकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे, घोड़ा तेज दौड़ता है, बच्चा डरता है, सोहन सोता है। इन वाक्यों में घोड़ा, बच्चा और सोहन सब कर्ता पद हैं। दौड़ता है, डरता है और सोता है, सब क्रियाएँ हैं। क्या प्रश्न करने पर क्रिया से कोई उत्तर नहीं मिलता, क्योंकि इनमें कर्म नहीं है। अतः इन वाक्यों की क्रियाएँ अकर्मक हैं। सकर्मक, जिस क्रिया के कार्य का फल कर्ता को छोड़कर कर्म पर पड़ता है, उसे सकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे, प्रियंका फल खाती है, रोहन किताब पढ़ता है, दर्जी कपड़े सिल रहा है। इन वाक्यों में प्रियंका, रोहन, दर्जी सब करता हैं। फल खाना, किताब पढ़ना, कपड़े सिलना सब क्रियाएँ हैं। इन क्रियाओं से क्या प्रश्न का उत्तर मिलता है? जैसे, प्रियंका क्या खाती है? फल। रोहन क्या पढ़ता है? किताब। दर्जी क्या सिल रहा है? कपड़े। फल, किताब, कपड़े आदि सब उत्तर हैं। अतः ये सब सकर्मक क्रियाएँ हैं। आओ दोहराएँ। किसी काम के करने या होने को क्रिया कहते हैं। क्रिया के बिना कोई वाक्य पूरा नहीं होता। जिस क्रिया के साथ कर्म लगने पर बात पूरी होती है, वहाँ सकर्मक क्रिया होती है। अकर्मक क्रियाओं में कर्म नहीं होता है।